हाई दोस्तों कैसे हुआ आप सब आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल में आज मैं इस वीडियो में अन्बॉक्सिंग करने वाले हूँ इन दोनों प्रोडेक्ट्स की एक मैंने शरारा मंगवाया है फिलिप काट से और एक मैंने गाउन मंगवाया है तो सबसे पहले मैं ओपन करने वाली हूँ इसकी पैकेजिंग आप इसका नाम प्राइस और यह वहाँ पे कैसा दिख रहा था इसका डिजाइन वगेरा यहाँ पे देख सकते हैं इसे तो चलिए इसके पैकेजिंग को आप ओपन करते हैं तो देखें मैंने इसको यहाँ पर ओपन कर लिया है आप यहाँ पर इसका डिजाइन देख पा रहे होंगे कलर सेम वही आया है यहाँ पर जो मैंने वहाँ पर देखा था यहाँ पर इस प्लास्टिक की पैकेजिंग में आ रहा है और यहाँ पर यह चैन दी हुई है इसको उपन करने के लिए इसके साथ यह दिया हुआ है लगाने के लिए यहाँ पर इसमें यह दुपट्टा है और इसे अलग से पैक दिया हुआ है इस पन्नी में देखिए यहाँ पर यह material दिया हुआ है उपर के portion के लिए यहाँ पर जो इसकी नेक आएगी वो round नेक आएगी और यहाँ पर आप देखोगी कि यह जो अंदर में कपड़ा दिया हुआ है यही सिर्फ यहाँ तक दिया हुआ है उसके बाद यह net स्टार्ट हो जाती है और इस net के उपर यह embroidery करी हुई है आपने यहाँ पर फोटो में देखा होगा कि बीच में से कट लगा हुआ है तो वो यहाँ पर दिया हुआ है लेकिन यहाँ पर सिला हुआ हुआ है उसे अभी और इसमें सारी यही embroidery दी हुई है यहाँ पर सबसे लास्ट में जाएंगे तो यहाँ पर हमें heavy embroidery दिखाई देग और यहाँ पर नीचे कोई border दिया हूँ नहीं है यह सेम ऐसी ही है नेट के उपर embroidery करी हुई है यहाँ पर मुझे यह semi stretch रिसीव हुआ है उपर का portion भी वहाँ पर लिखा हुआ था कि सिर्फ जो नीचे का bottom है वही material रिसीव होगा बाकी मुझे लगा था कि यह उपर वाला वो बना हुआ रिसीव होगा मुझे लेकिन यह भी semi stretch मुझे रिसीव हुआ है और यहाँ पर यह इसी के साथ में attached sleeves दी हुई है यह net में आएंगी वही इसमें embroidery करी हुई है ठीक है गाईस तो यह जो प्रार कली गाउन है इसमें मुझे उपर का portion semi stretch रिसीव हुआ है अब साथी में जिसके साथ का bottom का आया है उसको देख लेते हैं तो गाईस यह है यहाँ पर इसका bottom यहाँ पर यह बैट दी हुई है और यह इस तरीके से पूरा प्लेन है बाहर इसके net लगी हुई है और अंदर से एक कपड़ा दिया हुआ है और नीचे यहाँ पर हलकी सी यह embroidery करी हुई है net के उपर और यह यहाँ से इस तरीके से openable है अपनी waste के according हम इसे stitch करा सकते हैं अब इसके साथ में जो दुपटा आया है उसको एक बार देख लेते हैं यह दुपटा इस तरीके के packaging में आया है अलग से देखें यह जो दुपटा मुझे रिसीब हुआ है यह पूरा net में है और यहाँ पर यह जो बॉडर दिया हुआ है इसमें यह चारो तरफ यही सेम बॉडर लगा हुआ है और इसके यहाँ पर आप देखोगे कि छोटे छोटे नग लगे हुए हैं ऐसे यह नग ऐसे ही छोटे छोटे पूरे दुपटे में लगे हुए है इस दुपटे के जो length है वो 1.5 मिटर है और इसकी जो छोड़ाई है वो भी काफी अच्छी दी हुई है तो गैस आपने देखा कि यह अनारकली गाउन मुझे कैसा रिसीव हुआ है अब इसके बाद जो मैंने next सरारा सूट मंगाया है उसको एक बार देख लेते हैं उसकी फोटो आप यहाँ पर देख सकते हैं और नाम और प्राइस भी वहाँ पर मेंशन होगा यह हमारा सरारा सूट और यह इस तरीके की पैकेजिंग में मुझे रिसीव हुआ है और यह मैंने फ्लिप कार्ट से मंगवाया है इसके अलग-अलग कलर वहाँ पर एबलेबल थे मैंने इसको येलो और डार्क ग्रीन कलर में मंगाया है तो चाहिए इसको भी ओपन कर लेते हैं और देखते हैं ये अंदर से में कैसा रिसीव होगा ये मैंने येलो और डार्क ग्रीन कलर में मंगाया है तो यहाँ पर ये मुझे इस तरीके की प्लास्टिक की पैकेजिंग में रिसीव हुआ है ये सरारा सूट भी सैमी स्ट्रिच है यहाँ पर ये जो उपर का कुर्टा दिया हुआ है इस तरीके से इसकी ये नेक आएगी ये छोटा सा डिजाइन दिया हुआ है बॉडर दिया हुआ है इस पे नेक पे और इसमें ये जो आपको इम्झराइडरी करिवी दिख रही होगी ये नेट के ऊपर करी हुई है और अंदर से इसका अलग कपड़ा दिया हुआ है और ये जो इम्झराइडरी है ये सेम ऐसे ही पूरे कुर्टे में करी हुई है नीचे तक और सबसे नीचे यहाँ पे यह border दिया हुआ है ग्रीन कलर के उपर यहाँ पे embroidery करी हुई है और जिसके back side आएगी वो बिल्कुल plane आएगी यह हमने देखा जो उपर का कुर्टा हमें receive हुआ है अब इसके साथ में जो bottom आया है उसको एक बार देख लेते हैं तो यहाँ पे मुझे bottom के सरारे के लिए यह दो कपड़े receive हुए है यहाँ पे यह जो कपड़ा है दो मेटर दिया हुआ है और यह थ़्ड़ा shiny सा है ठीक है और एग मुझे यह Georgette में गपड़ा receive हुआ है तो यह जो Georgette में कपड़ा है यह उपर से तो पुरा plane है लेकिन यहाँ पर नीचे नीचे इसमें यह embroidery करी हुई है इसका जो शरारा हम बनवाएंगे इसके चारो तरफ यह embroidery आएगी और यहाँ पर मुझे दुपटा रिसीव हुआ है इसका भी फैब्रिक जॉर्जेट में है और यहाँ पर इस तरीके का यह border लगा हुआ है जो लेंड है वो डेड़ मीटर है और यह थोड़ी सॉफ्ट से फैब्रिक में है जॉर्जेट के तो दोस्तों यह था हमारा सरारा सूट यह मैंने फ्लिप कार्ट से मंगवाय था और इसमें इम्रोइडरी करी रही है उसका काम बहुत ही अच्छा आया है तो दोस्तों और भी अलग-अलग टाइप के प्रडिक्ट के रिव्यू देखने के लिए हमारी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें थैंक यू